तो भाई मिट्टी से अगर अपना ब्लड ख़त्म करना चाहते हो, ब्लड ख़त्म होते ही आपका शरीर काम करना बंद कर देगा और शरीर जब काम करना बंद कर देगा तो सीधे ऊपर जाने की तैयारी आप करनी स्टार्ट कर दो, ठीक है? तो आप अपने शरीर को बचाओ, ये दो टके की लेडीज़ों के चक्कर में ये सब खाना मत सीखो। देखो अगर इसमें कुछ अच्छी चीज़ होती इसके अंदर खाने के लिए तो मैं कभी वीडियो नहीं बनाती, मैं ये लालच के लिए वीडियो नहीं बनाती, मैं आप लोगों की जान बचाने के लिए वीडियो बना रही हूँ। ये आप लोगों को साइको बना के इनको पता है ये खाने से सारी बिस्तर पे लेटेंगी, ये खाने की चीज़ नहीं है, लेकिन ये हज़ार गुण तारीफ़ करके आप लोगों को समझा रही है कि बहुत अच्छी है, ये स्टॉक बहुत अच्छा है, ये बैठ करके और अच्छा लग रहा है और ये ड्राई और दोनों को साथ जो खाया तो उसका तो मज़ा ही कुछ और आ गया। हर वीडियो में हर एक इसकी तारीफ़ करके बताएँगी क्ले की, है ना? हर वीडियो में, हर वीडियो में एक ने तो माँ बनाई हुई है सेलर, है ना? वो क्या नाम है, राधे नाम भी बर्बाद कर दिया, ये अपना वो नाम रखे, सॉरी, तो वो राधे माँ इसने अपनी माँ बनाई हुई है, बेटी खा के दिखाती है ईट पत्थर और माँ बेचने का काम करती है। तो इस बेटी ने तो लड़कियों को बर्बाद कर दिया। ऐसी लड़कियों को आप बोलते हो दीदी आप बहुत अच्छे लगते हो, दीदी आप बहुत प्यारा बोलते हो, प्यारा नहीं बोलती वो जहरीला बोलती है, वो डस रही है तुम्हें धीरे धीरे, सिर्फ अपने फायदे के लिए। वो हर जगह अपना फायदा देखती है, अपना फायदा देखती है, अपना फायदा देखती है। साइको हो, दस चैनल क्यों खोल रखे हैं, या एक चैनल नहीं चलता, एक चैनल पे प्रॉपर वीडियो नहीं डाल पाती क्योंकि घर भी देखना होता, फिर भी टाइम निकालती हूँ कि किसी की जान बच जाए मेरी वीडियो से, ये सोच के कोशिश करती हूँ कि आप लोगों को बचा सकूँ। तो हजार चैनल चला रही है क्योंकि वो बिजनेस कर रही है, ठीक है। आपकी मर्जी है, अगर आप लोगों को एनर्जी मिलती है तो प्लीज़ ज़रूर खाइए। अगर आप लोगों को टोटल बीमारी मिलती है, अपना ब्लड ख़त्म करना चाहते हो या अपने आप को बचाना चाहते हो, भगवान जी ने दिमाग दिया है तो दिमाग यूज़ कीजिए। और अगर फिर भी कुछ डाउट हो तो प्लीज़ मुझे याद कीजिए, ठीक है गाइस। तो आज है मंडे, मंडे का मेरा फास्ट होता है, आप लोगों को तो पता ही है। और मंडे के दिन मैं ऐसी ड्रेस पहनती हूँ जिसमें वाइट कलर थोड़ा सा ज़्यादा हो। प्रिंटेड कुर्ती है ये मेरी, डबल उसमें है ये वाली। तो मंडे के दिन मुझे वाइट कलर पहनना अच्छा लगता है। क्यों? क्योंकि भोले बाबा को वाइट कलर बहुत पसंद है और वाइट कलर शांति का प्रतीक है, ठीक है ना। तो मैं आप लोगों को कई बार बोल चुकी हूँ कि मिट्टी पत्थर, क्ले पोट और स्लेट आइटम ज़्यादातर खाए जा रहे हैं, ठीक है? और एक नकुमट और मुल्तानी मिट्टी, इनको रोस्ट करके, इनको पेस्ट के साथ, इनको डीप करके, जैसे जैसे इन लोगों का दिमाग चलता है क्रंचस का, वो उस तरह से वीडियो बनाती है। और वेट खाएँगी तो बोलेंगी वेट बहुत अच्छा लगा, ड्राई खाएँगी तो बोलेंगी आज ड्राई और भी ज़्यादा अच्छा लगा। तो ये बिजनेस कर रही हैं तो इनको रोज़ कुछ ना कुछ नई चीज़ें बतानी होती है, क्योंकि इनका बिजनेस तभी चलेगा ना, है ना। और डियर, आप लोग जानते हो कि सावन स्टार्ट हो चुका है और सावन में जो कभी व्रत नहीं करती लेडीज़ लड़कियाँ, वो भी मंडे के फास्ट करती है, यानी सोमवार के दिन व्रत करती हैं। सोमवार के दिन चार व्रत या पांच व्रत पड़ते हैं ये सावन में, तो सब कोशिश करते हैं कि हम ये व्रत करें, ठीक है ना गाइस। तो जितनी भी क्रंचस हैं सबने वीडियो डालना स्टार्ट कर दिया, मॉर्निंग से उनकी वीडियो आ रही है। और मैं ज़्यादातर दो क्रंचस के ऊपर आजकल फोकस ज़्यादा कर रही हूँ, तो मुझे मैसेज भी आ रहे हैं कि दीदी और भी है, और भी है, और भी है, उनको क्यों नहीं बोल रहे। तो भाई ये दो, ये दो जो है ना मेन, जो एक मी एंड my मौसी है और एक सिल्वर बटन वाली दीदी है ना, प्रेग्नेंट तो, प्रेग्नेंट तो वो अब रही नहीं है ना सिल्वर बटन वाली दीदी। तो आप ये बताओ, घर में रेस्ट कर रही है, बेबी के साथ एंजॉय कर रही है और डेली वही मिट्टी की वीडियो डेली डाल रही है, सब पुरानी वाली एडिटिंग करके या कुछ पहले से बना के रखी होगी जो अब आप लोगों के लिए वो रोज डाल रही है। हर एक घंटे से पहले ही एक वीडियो आ जाती है, एक घंटे से पहले, एक घंटा भी नहीं होने देती कि वो वीडियो डाल देती है। वो खुद नहीं खा रही, लेकिन मैं उनसे पूछना चाहती हूँ, जब आप नहीं खा रहे तो आप क्रेविंग क्यों दे रहे हो? और मंडे के फास्ट ज़्यादातर, ज़्यादातर अनमैरिड लड़कियाँ रखती है मंडे के फास्ट, और उनको तुम क्रेविंग देने के लिए सुबह से चालू हो जाती हो अपनी वीडियो डालने के लिए। और तुमसे अगर कोई बात करे तो तुम्हारे पास ज्ञान का भंडार है, इतनी मीठी मीठी बातें तुम करती हो, मीठा मीठा जहर घोलती हो, सबके दिलों में तुम इतना मीठा जहर घोलती हो। इस मिट्टी में तूने हजार गुण बताए हुए हैं लड़कियों को, बताए हुए ना, आप लोग तो वीडियो देखते ही थे, है ना। तो इसको जरा सी शर्म नहीं है, तीन बच्चों की माँ बन चुकी, अभी भी इसको इतनी शर्म नहीं है कि जब मैं प्रेग्नेंट हूँ और पल पल की मैं सबको इन्फॉर्मेशन दे रही थी कि प्रेगनेंसी में क्या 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 होता जा रहा है, तो तेरे को शर्म नहीं है। वो चैनल चला रही है तू बिस्तर पे बैठे बैठे, और और चैनल में भी तू मिट्टी की वीडियो डालना स्टार्ट करी है। तू किस लिए डाल रही है जब तेरे को तो क्रेविंग हो नहीं रही, तू तो बच्चे को पालने में लगी हुई है, अपना बेड रेस्ट कंप्लीट कर रही है, तो उनको क्यों मारने में लगी हुई है? और मंडे तो छोड़ देती साई को मिट्टी की तुम दोनों तीन बच्चों की माँ हो, है ना? दोनों के दो दो बेटियाँ, एक एक बेटा है। साई को तुम लोग ये तो सोच लेते कि आज सावन का सोमवार है, आज वीडियो नहीं डालेंगे, किसी दिन तो भजन कीर्तन एक दूसरी की किसी की रील उठा के ही भोले बाबा की एक रील का गाना ही शॉर्ट वीडियो में डाल देती। और आप लोग बताओ, मैं आप लोगों से पूछना चाहती हूँ, ऐसी लेडीजों को आप अपने फैमिली बनाओगे जो आप लोगों को गलत राह पे ले जाती है? ऐसे लोगों के चैनल आप सब्सक्राइब करोगे जो आप लोगों को मारने की तरफ लेके जा रही हैं, ले जा रही है ना? कितने केस हो रहे हैं मिट्टी से, धीरे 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 सामने आ रहे हैं, कितने केस हो रहे हैं। इनको प्रॉब्लम नहीं हो रही लेकिन औरों को प्रॉब्लम हो रही है। औरों को एक स्लेट पेंसिल के डब्बे से प्रॉब्लम होनी स्टार्ट हो जाती है, लेकिन ये दिन में एक एक घंटे में आप देख लो इनकी छह सात वीडियो तो कंपलसरी है जो आ रही है। इनको कुछ नहीं हो रहा है, नहीं हो रहा ना? इनके बच्चों को, हस्बैंड को, सबको पता है ये इस तरह की वीडियो बनाती है, तो शर्म आनी चाहिए उन्हें, चुल्लू भर पानी में डूब के मर जाना चाहिए। घर की लक्ष्मी होती है लेडीज, और ये नालायक लक्ष्मियां मिट्टी अपने बच्चों के लिए नहीं डाल रही वीडियो, अपने बिजनेस कर रही है। और ये पैसा कमा के करेंगे क्या? ये पैसा सारा टोटल इनका गलत काम में ही लगेगा। मैं दस बार बोल चुकी हूँ, किसी की जान जोखिम में डाल के तुम वो जो पैसा कमा रही हो ना, वो तुम्हारे ही किसी गलत काम में लगेगा। तुम्हारे सही काम में वो पैसा लग ही नहीं सकता। सही काम में वो पैसा लगता है जो तुम मेहनत से और दिल से कमाते हो। अगर तुम किसी से छल करके और किसी का ब्रेन वॉश करके और गलत बच्चों को राह पे ले जाके ऐसे पैसे कमाने की सोच रहे हो तो प्लीज प्लीज छोड़ दीजिए। सारे कर्म यही भुगत के जाने हैं। जान बचाना सीखो, जान लेना मत सीखो। तो मैं क्ले की वीडियो इसलिए बनाती हूँ, मैं इन लोगों को रोकने की बहुत कोशिश कर रही हूँ जितना मेरे हाथ में है। मैं इनके चैनल डिलीट नहीं कर सकती क्योंकि मुझे परमिशन नहीं है डिलीट करने की, है ना। चैनल डीमोनिटाइज होते हैं, इनकी इनकम रुक जाती है, आप लोग बस जानते हो ना। लेकिन लेकिन ये बेशरम है। अब मेरे पास कोई ऐसा मैसेज आए ना कि उसको क्यों बोल रही हो प्रेग्नेंट दीदी को, सबसे बदमाश, सबसे गंदी लेडीज। पहले मैं भी सोचती थी चल यार कोई मजबूरी होगी, लेकिन ऐसी भी क्या मजबूरी है जब तू तीन बच्चों को पालने की हिम्मत रखती है। एक डुप्लेक्स मतलब ऊपर नीचे का पूरा एक पूरा घर, मतलब फ्लोर वाइज, हम तो फ्लैट में एक सिंगल फ्लोर में रहते हैं, डुप्लेक्स ऊपर नीचे सारा, उसमें तू रहती है, तो इसका मतलब तेरे को पैसों की कमी तो नहीं है, तेरा घर तो सबको दिखाई दे रहा है। तूने बोला था मैं घर नहीं दिखाऊँगी, नजर लग जाती है, तू बोलती कुछ और है और करती कुछ है। इसलिए मैं बोलती हूँ इसकी बात और गधे की लात दोनों बराबर है। घर पे नजर लगती थी, बोलती थी घर नहीं दिखाऊँगी, घर सबने देख लिया, बच्चे को भी देख लेना। वो तो जानबूझ के बोलती ना कि बेटी है बेटी है, कि बस बेटी होके इन लोगों का दिमाग साइड से हट जाए, वो बच्चा भी दिख जाएगा और बेबी बम्प भी अपने तरीके से इसने दिखाया ना। चलो जो भी है, मैं अब इस इन चीजों पे नहीं जाना चाहती हूँ, वो उसकी पर्सनल वो है। तो मैं आप लोगों को अलर्ट करना चाहती हूँ कि क्ले की रोज वीडियो बनेगी और हजार दो हजार रोज चैनल आएँगे। आप ये मत सोचना कि नहीं आएँगे। भाई मेरी जो वीडियो है मैं करती हूँ क्ले की अवेयरनेस, मैंने चैनल का नाम भी रखा है Clay Awareness. मैं आप लोगों के माइंड का इलाज करना चाहती हूँ। क्यों? क्योंकि आप लोगों ने बचपन से मिट्टी पत्थर नहीं खाए, आप लोगों ने इनकी वीडियो देख के और इनके जो ये सिंबल है और इनकी जो क्रंच साउंड है क्ले की, वो सब अपने माइंड में बिठा ली है, उसके आप साइको बने हो और उसी वजह से आपने मिट्टी खाना सीख लिया। देखो अगर इसमें, अगर मिट्टी के अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं होती खाने में, खाने से बीमारी नहीं होती या कुछ भी नहीं होता, हमारे शरीर को कुछ नहीं होता, कुछ भी हमारे इंटरनल सिस्टम नहीं डैमेज होते, तो मैं वीडियो नहीं बनाती, मैं इस तरह का चैनल नहीं बनाती, ठीक है। लेकिन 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 ये हिला के रख देगी शरीर को। देखो सबसे पहला काम, जैसे ही आप इसको माउथ से क्रंच करोगे, सबसे पहला काम है माउथ से ही ये आपको बता देगी, जब फूड पाइप से जाएगा जब भी बता देगी कि हाँ मैं आपके शरीर में अंदर जाके प्रॉब्लम करूंगी। जो लेडीजें खाती हैं उनको धीरे धीरे कहीं कहीं छाले आ जाते हैं मुंह में, या किसी को खाने के बाद रात में ऐसे सटकते हैं तो गले में पेन होना स्टार्ट होता है, या आ, किसी को आ, ये ये साइडों के ये कटने स्टार्ट होंगे, मतलब नन्ना नन्ना सिम्टम ये अपना बताती है क्ले। लेकिन अब आप लोग पकड़ते हो नहीं पकड़ते हो आपकी गलती है। और जब कई बार हम सटकते हैं, जब ये गले में पेन करती है ना, तो इसका मतलब ये यहाँ पे यहाँ से जा रही है तो कुछ ना कुछ प्रॉब्लम करते हुए जा रही है। फूड पाइप में क्ले खाने से इन्फेक्शन हो जाएगा।
और फ़ूड पाइप में इन्फेक्शन हो गया तो आपकी धीरे धीरे बहुत सारी प्रॉब्लम बढ़ जाएगी, बहुत सारी प्रॉब्लम बढ़ जाएगी। डॉक्टर आपके नाक से फिर खाना देगा, नाक के अंदर पाइप घुसेड़ेगा, उसके थ्रू आपको लिक्विड दिया जाएगा। तो ये सिचुएशन ना हो, अपने फ़ूड पाइप को प्लीज़ बचाओ प्लीज़ बचाओ। ये नलायक है ना, ये नलायक, मुझे गुस्सा आ रहा है। मंडे के दिन इतनी वीडियो डाल रही है, बेड पे एसी चला के रेस्ट कर रही है। जच्चा को इतनी देर मोबाइल भी हाथ में नहीं लेना चाहिए, लेकिन इसकी फैमिली भी साइको, इसकी फैमिली भी इसके लिए एडिटिंग कर रही होगी और अपना लिंक जो है कम्युनिटी पोस्ट पे सारे चैनल में डिस्ट्रीब्यूट करेगी कि कुछ सब्सक्राइबर उस चैनल पे है, कुछ उस पे है, तो सबको पता लग जाए कि इस चैनल पे मेरी मिट्टी की वीडियो आ गई है। और बेशरम और तो जो नेगेटिव कमेंट्स देती है, तुम्हें ये मिट्टी पत्थर खाना सिखा रही है। आज के दिन पवित्र महीना चल रहा है, इस महीने में लोग नॉन वेज खाना छोड़ देते हैं, लोग प्याज लहसुन खाना छोड़ देते हैं, और ये गुस्सा आ रहा है मुझे, मुँह से कुछ निकलने वाला था लेकिन मैंने कंट्रोल कर लिया। ये साइको आप लोगों को मिट्टी खाना सिखा रही है और सुबह से ही मिट्टी की वीडियो इसने डालना स्टार्ट कर दिया। तो बताओ, ये बताओ क्या भगवान इसको नहीं देख रहा? कान्हा जी, कान्हा जी, कान्हा जी ये बोलते हैं कि तू लड़कियों की जान ले ले। तेरी एक वीडियो से कितनी लड़कियाँ खाना सीख रही है, तेरी एक वीडियो से कितनी लड़कियों को क्रेविंग होती है। तू जो ये जूम कर करके जो क्रंच अच्छी साउंड में, परफेक्ट साउंड में तू लोगों को देती है, यही तेरी क्रेविंग है। तेरे से बच्चा नहीं पाला जाता है, बेड पे रेस्ट नहीं किया जाता। ये पवित्र महीना तो छोड़ देती, क्यों किसी की बद्दुआ ले रही है, ऐसे काम क्यों कर रही है? और एक वो दूसरी पूरा उसका मुँह में क्ले जाती है ना, पता ही नहीं लगता कि क्ले ऊपर फंस गई, नीचे पूरा बाप रे चप चप कितने गंदे गंदे मैसेज उसको दिए जाते हैं, लेकिन उसको फर्क नहीं पड़ रहा है। आती है डाल देती है, आती है। बताओ कैसी घर की लक्ष्मी है यार, लक्ष्मी का क्या काम होता है, आप लोग भी सोचो। तो भाई फूड पाइप में इन्फेक्शन करना है तो मिट्टी आपकी मर्जी है, खाना है तो खा लो, ठीक है। फूड पाइप पाइप की तरह होता है, इसको चोक करना है फूड पाइप को, इसमें इन्फेक्शन आप पैदा करना चाहते हो, इसको यहाँ से हजार बीमारी आप लगाना चाहते हो तो जरूर क्रंच करो, जरूर स्वेलो करो, मैं कुछ नहीं बोलूंगी। अपने आप को बचाने की कोशिश करो। क्ले खाने के बाद आपकी लाइफ मरीज जैसी हो जाएगी। जो मरीज होते हैं ना, जो ऐसे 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 चलते हैं, घर का काम करने को मन नहीं करेगा, एक्टिवनेस सारी ख़त्म हो जाएगी, अच्छे कपड़े मेकअप करने का मन नहीं करेगा, हमेशा बीमार बीमार लेटे लेटे ऐसे पड़े रहोगे बिस्तर पे, कमजोरी चारों तरफ से घेर लेगी। रोज हस्बैंड के साथ बाइक पे गाड़ी में बैठ के रोज डॉक्टर के जाओगे आओगे, मेडिसिन लाओगे खाओगे, काम करोगे, फिर बीमार पड़ोगे, मेडिसिन के थ्रू अपना शरीर चलाओगे। और कब तक चला लोगे, कब तक चला लोगे? तो भाई तुम बच्चे नहीं हो, तुम छोटे बच्चे नहीं हो कि छोटा बच्चा गलती से सीख जाता है मिट्टी खाना। तुम औरतें हो, तुम लेडीज हो, तुम लड़कियां हो, है ना?
तुम अपने बच्चों को क्या शिक्षा दोगी, मेरे को तो समझ में ही नहीं आता। मेरी हालत खराब रहती है घर में, बेटे को देखना पड़ता है। आप लोगों को लगता है कि मैडम बहुत फ्री है, उसका बेटा बड़ा हो गया, इलेवेंथ में हो गया। जितनी मैं बचपन में उसके पीछे पीछे लगी रहती थी ना, उससे कई गुना अब मैं उसके पीछे लगी रहती हूँ। मैं सोचती थी कि जब ये एट्थ सेवन्थ एट्थ तक हो जाएगा तो ये समझदार हो जाएगा, लेकिन सेवन्थ एट्थ से थोड़ा और अलर्ट होना पड़ता। फिर मैं सोचती थी कि टेंथ तक मेरे को थोड़ा सा बिजी रहना पड़ेगा इसके साथ, फिर मैं फ्री हो जाऊंगी। भैया मेरी हालत ख़राब रहती है, शाम को किस फ्रेंड के साथ घूम रहा है, कैसी संगत में रहता है। आपको पता है ना, छोटी छोटी एज में बच्चे स्मोक करना सीख जाते हैं और उनकी फैमिली करे ना करे लेकिन वो सीख जाते हैं। क्यों? क्योंकि वो साइको फ्रेंड के साथ रहते हैं। तो संगत का ध्यान रखना पड़ता है एक मदर को। कंप्लीट मदर हाउसवाइफ तभी कहलाती है, वो पूरे घर को संभालती है, हस्बैंड को संभालती है और बच्चों की सही से परवरिश करती है। अगर बच्चे स्कूल नहीं जा रहे तो हस्बैंड को डंडा मारेगी, हस्बैंड से लड़ेगी कि किसका एडमिशन कराओ, एडमिशन कराओ, मुझे नहीं पता, चाहे ज़्यादा कॉस्टली स्कूल में मत डालो, सस्ते में डालो, लेकिन बच्चों का एडमिशन कराओ, बच्चों के खर्चे उठाने के लिए आप तैयार हो जाओ। एक लेडीज़ का काम ये होता है, उसी को संपूर्ण लेडीज़ कहा जाता है। ठीक है, आप ये मत सोचना कि शादी हो गई, बच्चे पैदा कर दिए तो आप एक अच्छी मदर कहलाओगी। हालत खराब रहती है मेरी, सुबह से सुबह से मेरी हालत खराब रहती है। आप लोग देखते हो कितना काम होता है, जबकि मेड रखी हुई है झाड़ू पोछे के लिए। डस्टिंग मैं खुद करती हूँ क्योंकि मुझे सेटिस्फेक्शन नहीं होता। एक एक चीज़ इतना कॉस्टली, इतना महंगा आइटम होता है, जरा सा भी उसने कर दिया तो है। तो इसीलिए हर चीज़ कोलिन से साफ करना, मेंटेन करना, मंदिर मेरा हमेशा चकाचक रहता है। देखो, जिसका मंदिर सुंदर है, जिसका टॉयलेट सुंदर है और जिसकी किचन सुंदर है, तीन चीज़ जिसकी सुंदर है, इसका मतलब उस लेडीज़ के अंदर अच्छा गुण है। हो सकता है घर कई बार बिखरा रहता है, लेकिन तीन चीज अगर कोई सडनली आए ना और तीनों चीज तुम्हारी परफेक्ट मिलती है, तो इसका मतलब वो लेडी वाकई में एक समझदार लेडीज है।